Hello friends, welcome back to my channel the taste of India. तो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आशा करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही टेस्टी सी मिठाई। इस मिठाई को बनाने में ना तो हमें गैस जलाना है, ना चाशनी बनानी है, ना इसमें ज़्यादा मेहनत करनी होगी। आप देखिएगा बहुत ही आसान से तरीके से ये बन के तैयार हो जाएगी और इतने झटपट तरीके से होगी कि आप देखेंगे कि इतनी जल्दी भी कोई मिठाई बन सकती है क्या? जी बिल्कुल बन सकती है और इसका टेस्ट तो बहुत ही कमाल का है। एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, एक बार बनाएंगे तो इसे बार-बार बनाना पसंद करेंगे। इतनी कमाल की ये मिठाई बनने वाली है। तो इसे देखिएगा कैसे बनानी है। इससे पहले अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले ताकि आपको रोज़-रोज़ नई-नई वीडियो मिल सके और आप भी यमी यमी सा खाना बना सकें। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाना है। इसे बनाने के लिए हमें आगरे के पेठे चाहिए होंगे। तो मैं आधा किलो आगरे के पेठे ले रही हूँ। मैं बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में बनाऊँगी, मतलब समझिए एक किलो में ये मिठाई बनाने वाली हूँ। अच्छे से आगरे के पेठे को हमें इस तरह से ग्रेट कर लेना है। बड़े वाले जो कद्दूकस करने के छेद होते हैं उससे हम अच्छे से इसे कद्दूकस कर लेंगे। आप देख सकते हैं इससे बारीक बारीक इसके रेशे निकलेंगे और बहुत ही जूसी ये मिठाई बनेगी। फ्रेंड्स, बच्चों को तो ये बहुत पसंद आने वाली है और झटपट से बन जाएगी तो आपका काम भी बहुत ही आसान हो जाएगा। तो इसे आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। इस तरह से अच्छे से सारे मैंने ये जो आगरे के पेठे हैं इन्हें ग्रेट कर लिया है। जल्दी से बन भी जाती है, बनाना आसान है और खाने में तो बहुत ही कमाल की लगती है। अगर आपके यहाँ पे गेस्ट आ रहे हैं और आप उन्हें ये खिलाएंगे तो वो भी बोलेंगे कि भाई बहुत ही कमाल की मिठाई है। तो अच्छे से ग्रेट करने के बाद हमें इसमें डालना है डेसिकेटेड कोकोनट। तो मैंने इसमें दो बाउल भर के डाल दिया है। दो बड़े बाउल लिए थे वो डाल दिए हैं। आधा बाउल डाला है मिल्क पाउडर। मिल्क पाउडर से बहुत अच्छा टेस्ट आएगा, तो ये आप इसमें हो तो आप ज़रूर ऐड कीजिएगा, अगर नहीं हो तो भी चलेगा, वैसे अगर हो तो ज़रूर ऐड कर दें। आधा बाउल डाल के तीनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। अच्छे से हाथ से हम मिक्स कर लेंगे ताकि जो इसमें जितना भी जूस है वो coconut powder में अच्छे से मिक्स हो जाए और अच्छे से ये डो फॉर्म में आ जाए। अब मैं इसमें kevda essence की तीन चार बूंदें डाल रही हूँ, इससे अच्छा फ्लेवर आएगा। आप इस जगह गुलाब जल भी डाल सकते हैं, जो फ्लेवर आपको बनाना हो ना वो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। तो मैंने अच्छे से डाल के सभी चीज़ों को मिक्स कर लिया है। हाथों से दबाते हुए हमें इसका शेप देना है, आराम से हो जाएगा। पानी वानी दूध वगैरह कुछ भी हमें इसमें डालने की ज़रूरत नहीं है। आपने देखा कितने कम ingredients में बहुत ही शानदार मिठाई बनके तैयार हो गई है। अब अच्छे से मैंने इसे रोल दे दिया है, मतलब रोल शेप में इसे तैयार कर दिया है और आप देख सकते हैं बहुत ही आराम से ये बन चुकी है। अब मैं इसे निकालती जा रही हूँ प्लेट में। सारे शेप में इसी तरह से बनाऊंगी। अब आपको जैसे शेप में इसे बनाना पसंद हो आप इसे वैसे बना सकते हैं। मैंने इसे रोल शेप में बनाया है क्योंकि मुझे बहुत ही अच्छे लगते हैं रोल शेप में कोई भी मिठाई हो। अच्छे से इस तरह से बनाते जाना है, प्लेट में रखते जाना है। तो सारे रोल इसी तरह से बना लिए हैं, एक लड्डू जैसा भी बनाया है। अब आपको जैसा बनाना पसंद हो वैसे बनाएं। एक बाउल के अंदर डेसिकेटेड कोकोनट ले, इसके ऊपर एक पीस रखे, अच्छे से घुमाएं और इस तरह से इस पर ये लपेट के रख दे ताकि ये बहुत ही सुंदर दिखे और और भी सुंदर ये मिठाई लगने लगे और बहुत टेस्टी लगे। तो इस तरह से सारे मैंने तैयार करके प्लेट के अंदर जमा दिए हैं। आप खुद देख सकते हैं बहुत ही सुंदर सी ये दिख रही है, झटपट से बन भी गई है। ना चाशनी बनाने की झंझट थी, ना गैस जलाने की झंझट, और ये मिनटों में बनके तैयार हो गई है। बहुत ही सुंदर, बहुत ही टेस्टी सी मिठाई। रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और फ्रेंड्स आप भी बना के एक बार इसे एंजॉय करें। Thank you so much friend.